दोस्तों उर्दो हिंदी इंग्लेश डिक्ष्णरी पार्ट टू में भी हम अलिफ मद से शुरू होने वाले शब्द ही सीखेंगे इस वीडियो का हमारा पहला शब्द है आजमाईश नाउन फेमेनिन है जिसका मतलब है परिक्षा इंग्लिश में ट्राइल टेस्ट प्रूफ आजमूदा जाचा पर्खा हुआ टेस्ट ट्राइड एक्सपरियेंस आस आशा ओप एक्सपेक्टेशन आसाईश सुक साधन गमफर्ट फेसिलिटी इस काम लग्जरियों लाइफ आस्ताना समाधी श्राइन मुसूलियम आश्रा आ आसूदा सुक्सविधा संपन्य जीवन यापन करना वेल ओफ वेल टू डू रिच लिविंग लग्जरियोस लाइफ आसूदगी खुशाली प्रोस्पेरिटी गुट सर्कम्स्टैंसेश आसेब जदा भूतिया पॉसेस्ट हॉंटिट आसेब होना भूत क्रस्ट बी पॉसे आसेबी भूतिया हॉंटिट आसेब सर पर खेलना भूत सवार होना लेकिन जब हम भूत सवार होना इस्तिमाल करते हैं तो वो किसी काम या किसी द्रण निच्चे को भी दिखाता है आफ पॉसेस्ट परसन आश सूप या पैपदार्थ सूप या वाटर आश्ति शान्ती भा एक्सपेक्टिशन डिजायर आशाम पीना या पीने वाला ड्रिंकिंग वन हू ड्रिंक्स आशुफता उल्जा हुआ पेचीदा हक्का बक्का व्यग्र हैरान परप्लेक्स्ट कन्फूजड अफलिक्टिद डिस्ट्रेस्ट आशुफता से जुड़े कुछ शब्द हैं आश चैन चिंताग्रस्ट आशुफता खातरी या आशुफता दिली बेचैनी चिंता अशुफता दिमाग या आशुफता सर्थ विचिप्त अशुफता मिजाज या कुछता दिमाग या आशुफता सर्थ विचिप्त अशुफता मिजाज या कुछता दिमाग यखलल इस्ट्र distracted, आशुफ्ता तबा, वैथित, विजलित, व्यग्र, distracted, आशुफ्तगी, विकार, खलल, घबराहट, बेचैनी, उन्माद, disorder, misery, uneasiness, derangement. आशना, noun masculine और adjective दोनों हैं, जिसका अर्थ होता है, परिचित, जान पहचान वाला या मित्र. acquaintances, comrade, friend, knowing, हर्फ आशना, नो सीखिया या कोई काम शुरू करने वाला, beginner, सूरत आशना, चेहरे से पहचानन, नो बाई साइट, आशनाई, परिचे, दोस्ती, भनिष्टता, acquaintance, friendship, fellowship, intimacy, आशने आना, मित्रता पूर्वक, friendly, इना friendly, manner, आशकारा, प्रकट, प्रतेक्ष, जाहिर, स्पष्ट, derangement, evidence, obvious, disclosed, आशूब, उपद्रव, शोर्गुल, हंगामा, कोहराम, अप्रोब, disturbance, tumult, illak, शहरे आशूब, किसी देश या शहर की दुरदशा, स्टायर ओन कंट्री और सिटी इस डिसर्व्ट स्टेट अफ आफेर, आशियाना, निवास्थान, residence, आगास, आरंब, beginning, start, हर्फे आगास, प्रस्तावना, भूमिका, forward, prefetriate note, नुक्ताय आगास, प्राभ रंभिकेंद्र बिंदू, start point, आगोश, आलिंगन, embrace, lab, बूसम, आफद, मुसीबत, दुर्भाग, अमंगल, तबाही, calamity, disaster, evil, misfortune, unhappiness, default, hardship, आफद, खेज, अशांत, उपद्रवी, उथल-बुथल, tumultuous, calamitous, आफद, शितिज, होरिजोंस, आफद, सूर्य, सन, आफरीन या आफरीन, प्रशंसा, सराहना, तारीफ, well done, brave, praise, applause, आका, मुखिया, शासक, दक्ष, निपन, Employer, Lord, Master, Owner, आल, वंशज, संतान, वंश, पुरगनी, family or followers of a great person, आल, अलाद, वंश, परंपरा, Children, Kinder, Dynasty, आलाद, उपकरण, ओजार, हथियार, Instruments, Tools, Weapon, आलाइश, मलिंता, गंदिगी, फिल्थ, आलूदा, प्रदूशित, पलूटेट, आलूदगी, प्रदूशन, पलूशन, आमादा, आतुर, तत्पर, तयार, Ready, Prepared, आमादगी, तत्परता, प्रवर्थी, Readiness, Inclination, आमद, आगमन, Arrival, Income, Inspiration, आमदनी, कमाई, या लाग, Income, Revenue, Profit, अब हमारा अगला शब्द है आमिर, जिसकी स्पेलिंग पर हमें ध्यान देना होगा, जो अलिफ मत के साथ शुरू हो रही है, क्योंकि एक और आमिर है उर्दू में, लेकिन उसकी स्पेलिंग बिलकुल अलग है, जिस पर हम बात अगले किसी वीडियो में करेंगे, फिल्हाल हमारे पास एक शब्द है आमिर, जो अलिफ के साथ शुरू हुआ है, अलिफ मत, मीम्रे, आमिर, नाउन मैस्कुले, और जिसका मतलब है तानाशा या डिक्टेटर, आमिराना दबंग, रोबदार, तानाशा, डिक्टेटोरिय, आमिराना निजाम, निरंकुष्टा, तानाशाही, एक सत्तावाद, डिक्टेटर्शिप, अमिरियत, निरंकुष्टा, अधिनायत्व, तानाशाही, एक सत्तावाद, डिक्टेटर्शिप, आमना सामना, आमना सामना, मुकाबला, विरोध, कन्फरंटेशन, कन्फरंटिंग, आमने सामने, एक दूसरे के विरोधी, अपोजिटी इचेदर, आमुखता, याद किया हुआ, पिछला पार्ट, प्रिवियस लेसन, लेंट या टॉट, आमोज, शिक्षर, लेंग और टीचि आमोजिश, आदेश, उबदेश, आग्या, इंस्ट्रक्शन्स, आमेखता, मिलाजुला, मिश्रित, मिक्स्ट, आमेज, मिश्रन, मिक्सिक, आमेजिश, मिलावट, मिश्रन, मिक्स्चर, एड्निक्स्चर, एस्सोसियेशन अगला हमारा शब्द है आन जो की noun feminine है जिसका एक मतलब है छर्ण बरतमान एकदम ततकालीन इंस्टेंट, moment, time और ज्यादा तर ये एडवर्ब के रूप में इस्तिमाल होता है एक आन में एक पल में फोरन शीगर जटपट ततकाल इंस्टेंटली इना मोमेंट आन की आन में तुरंत फोरन शीगर जटपट ततकाल इंस्टेंटली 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 इना जिफे आनन फानन तुरंत फोरन शीगर जटपट ततकाल इंस्टेंटली और जिसका अर्थ होता है दया, कृपा, उपाधी, गौरो, प्रताप, नम्रता, आत्मसम्मान, बिहेवियर, ग्रेज, प्राइड, डिग्निटी, मोडेस्टी, इससे बनने वाले शब्द हैं आनबान, चमक, प्रताप, शानो शौकत, तेज, पॉंप एंडशो, स्प्लेंडर, आनबान से रहना, नजाकत या शालिंता से रहना, लिव इलिगेंटली, आन तोड़ना, किसी का घमन तोड़ना, हमबल, संवन्स प्राइड, ब्रिंग शेम टू, उमीद करते हूँ कि आपको ये वीडियो भी पसंद आया होगा, हमारे अगले वीडियो के लिए करें हिंदी उर्दो लेर्निंग स्टेशन, थैंक यू